नमस्कार दोस्तों अगर आपने अब तक मेरा यूटूब चानल सब्सक्राइब नहीं किया है तो कुर्पया सब्सक्राइब वाले रेड बटन पे क्लिक कीजिए और नए वीडियो की जानकरी पाने के लिए घंटी वाले यानी बेल वाले आइकाउन पे क्लिक कीजिए जिससे यानी आपकी उमर जो भी हो आप इस कोर्स को कर सकते हैं और इस कोर्स में आगे बढ़ने से पहले यह आवश्यक है कि आप इस वीडियो को ध्यान से देख ले क्योंकि इस वीडियो में वह सारी जानकरी है जो आपको इस कोर्स में आगे बढ़ने में मदद करेगी तो सबसे पहले कुछ महद्वा बूर्णा बाते कर लेते हैं तो पहली बात English is not difficult यानि अंग्रेजी मुश्किल नहीं है मेरी मानों तो अंग्रेजी सबसे आसान भाषाओं में से एक है तो अगर आप यह मान के चल रहे हैं कि आपको अंग्रेजी पढ़ने में कुछ कठिनाया होगी तो आपको अपने विचार बदलने चाहिए आपको सुनने में थोड़ा आजीब लगेगा लेकिन कोई भी नहीं भाषा सीखना खाना पकाने जैसा है बताता हूं कैसे तो खाना पकाने के लिए आपको सबसे पहले चाहिए कुछ तबजिया या सामगरी और उन सबजियों को आपस में मिलाने का एक तरीका जिसे हम अंग्रेजी में रेसिपी कहते हैं तो अगर आपके पास सबजिया है सामगरी है और आपके पास रेसिपी है तो आप अच्छे जिखाना बना सकते हैं ठीक उसी तरह अगर आपके पास कुछ शब्द है और उन शब्द को एक वाक्य में कैसे जोड़ना है उसके नियम आपको पता है जिसे हम ग्रामार या व्याकरण कहते है तो आप एक नई भाषा भी अच्छे से सीख सकते है तो दूसरी बात यानि आपके पास एक नई भाषा सीखने की क्षमता है याद कीजिए कि वच्पन में हम सब अपनी मात्रो भाषा सीखे है बिना किसी सिक्षक की मदद लिए उस समय यह भाषा हमारे लिए एक नई भाषा थी तो उस समय हमारे पास ऐसी कौन सी खूबिया थी कि बिना किसी सिक्षक की मदद लिए हम एक नई भाषा सीख गए मुझे लगता है हमारे पास यह तीन खूबिया थी जो मैं अभी आपके सामने दर्शाने वाला हूँ जिसकी मदद से हम एक नई भाषा सीखने में मदद होती है तो पहली खुबी जिग्यासा यानी curiosity याद किजिए कि बच्पन में हम काफी जिग्यास हुआ करते थे हमें नई नई चीज़े जानने की उत्तुकता रहती थी पेड कैसे बड़ा होता है, मचलिया कैसे तेरती है, पंची कैसे उड़ते है हम सवालों से भरे रहते थे और यही जिग्यासा कोई भी नई चीज सीखने में हमारी काफी मदद करती है दूसरी खुबी आसपास की चीज़ों को ध्यान से देखना याद कीजे कि हम उपनी मात्र भाषा भी आसपास के लगों को देखके ही सीखे हैं तो आपको अगर इंग्लिश तीखनी है, तो आपको अपने आसपास ऐसी चीज़े ढूंड़नी चाहिए जिससे आपको इंग्लिश सीखने में मदद मिले जैसे कोई इंग्लिश बुक पढ़िये, वगरा वगरा और तीसरी खुबी, बिना सोचे समझे सवाल करना बचपन में हम कभी सवाल करने से पहले सोचते थे क्या कि ये सवाल करना ठीक होगा कि नहीं ये सवाल करने पे लोग क्या सोचेंगे नहीं ना, हम बिना सोचे समझे सवाल कर ले थे और इसी वज़े से हम नहीं नहीं चीज़े सीख पाते थे तो अगर ये आप टीन खूबिया अपना ले तो आपका अंग्रिजी सीखने का सफर काफी आथान हो जाएगी अब तीसरी बात यानि आपको महनत करनी होगी अब महनत कैसे करनी है वो आपको कूर्स में आगे पता चल जाएगी और चौती बात बी प्रावड अफ यार मधर्टम यानि अपनी मात्रुभाशा पर आपको गरव होना चाहिए हम अंग्रेजी इसी लिए सिखा रहे हैं क्योंकि आज के दौर में वह काफी महत्वा पूर्ण है लेकिन अंग्रेजी सीखने से कोई बड़ा या छोटा नहीं हो जाता और यह आवश्यक है कि आप इस चीज को याद रखे तो how should you use these videos यानि आपको यह वीडियो का उपयोग कैसे करना चाहिए तो पहली बात watch only one video per day यानि एक दिन में एक ही वीडियो देखे आप एक से ज्यादा वीडियो भी देख सकते हैं लेकिन अगर एक दिन में आप बहुत ज्याता सीख लेंगे तो कभी भी ऐसा हो सकता है कि आप कुछ चीज़े भूल जाए या जो चीज़े आपने सीखी है उनका सही से उपयोग ना करपा तो हम तो चाहेंगे कि आप एक दिन में एक ही वीडियो देखे दूसरी बात यानि आप जो भी नए शब्द और वाकिय सीखे उन्हें अपनी बातचीत में उपयोग में लाए मैं चाहूँगा कि आप एक सेंटेंस बैंक और वर्ड बैंक बनाए वर्ड बैंक में आप रोज जो नए शब्द सीखे उनको अपने अर्थ के साथ लिखिए आप जितने ज़्यादा शब्द और वाकिय सीखे उतनी जल्दी आप अंग्रेजी में माहिर हो जाएंगे और तीसरी बात मेक मिस्टेक्स यानि गलतिया करे अब मुझे गलत मत समझिए मेरा कहने का मतलब यह है कि गलती करने से गबराइए मत यहां लिखा है यानि गलतिया इस बात का सबूत है कि आप महनत कर रहे हैं तो कोई भी चीज में आप शुरुबात में तो गलतिया करेंगे तो आप घबराइए मत और confidence से आगे बढ़िए तो अब यह वीडियो का प्रारूप कैसा होगा यानि format कैसा होगा तो वीडियो के पहले 70-80 प्रतिशत में हम कोई भी एक विशे पढ़ाएंगे और आखरी 20-30 प्रतिशत में हम कुछ विविद बाते करेंगे जो आपको रोज की बातचीत में काम आएगी और कभी-कभी वीडियो के अंत में एक विकल्पिक परिक्षा होगी यानि optional test इसका मतलब आपको ये exam देना जरूरी नहीं है लेकिन हम चाहेंगे कि आप यह exam दे तापकी आपको पता चले कि आपको अंग्रेजी कितनी आती है तो आज के lecture में हमने ज्यादा पढ़ाई तो नहीं की लेकिन चलिए कुछ विविद बाते कर लेते हैं जिससे आपको बात्चीत में थोड़ी बहुत मदद में जाए तो आज हम देखेंगे कुछ आम सवाल यानि common questions जो हम रोज मराती जिंदगी में पूछते रहते हैं तो पहला सवाल है why यानि क्यों तो उसके उधारण why is the sky blue यानि आकाश क्यों नीला है यहाँ पे sky यानि आकाश और blue यानि नीला तो अपनी word bank निकाल लिए और यह सब शब्द लिखते जाएए वैसे ही why is the grass green यहाँ पे grass यानि घास और green यानि हरा तो why के उप्यों के दो उधारण तो मैंने दीए अब मैं आपको एक मज़ेदार चित्र दिखाता हूँ तो यह एक मज़ेदार चित्र है जिसमें लिखा है question everything यानि कोई भी चीज बिना सवाल किये मत मान लो हर चीज पे सवाल करो और जब आपको सही जवाब मिले तो ही उस चीज को मानो तो किसी ने तो इसी पे सवाल कर दिये कि मैं क्यों हर चीज पे सवाल करूँ तो उसने लिखा why तो अब आपको why के उप्यों की जानकरी तो मिल गई है चलो आप कुछ और प्रशने देखते हैं तो दूसरा प्रशन है what यानि क्या तो उसके उधारन है what is the price of an apple यानि सेब की कीमत क्या है यहाँ apple यानि सेब और price यानि कीमत वैसे ही what is the meaning of miscellaneous यानि miscellaneous का अर्थ क्या है याद कीजे जब मैंने बोला था कि कि अब हम कुछ विवेद बाते करेंगे तभी screen पे लिखा था miscellaneous तो आपको सवाल आया होगा कि miscellaneous का अर्थ क्या है अब आपको पता चल गया कि ऐसे सवाल कैसे पूछे जाते हैं तो अब तीसरा प्रशन how यानि कैसे इसके उधारन how is pizza made यानि ये pizza कैसे बनता है वैसे ही how does TV work यानि TV कैसे काम करता है तो चौथा प्रशन है when यानि कब when will the train arrive यानि train कब आएगी अब इसमें arrive यानि आना वैसे ही when will the rain stop यानि बारिश कब रुकेगी यहाँ पे rain यानि बारिश और stop यानि रुकना when will I learn English यानि मैं English कब सीखूंगे अब इसका जवाब आप खुदी दे देंगे अब पाफ़वा प्रशन where यानि कहां where is effil tower यानि effil tower कहां है यह जो आपको बाजू में चित्र में दिख रहा है वो effil tower है तो आपको अगर पूछना है where is effil tower और effil tower कहां है तो आप पूछेंगे where is effil tower वैसे ही आपको किसी को पूछना है कि आप तहां रहते हैं तो आप पूछेंगे where do you stay यहाँ पे stay यानि रहना और आखरी प्रश्न who यानि कौन who is the prime minister of India यानि भारत के प्रधान मंत्री कौन है यहाँ पे prime यानि प्रधान और minister यानि मंत्री जैसे ही who is CV रमन क्यानि CV रमन कौन है आपको अगर पता नहीं तो पता कीजिए CV रमन कौन है तो आज के लेक्चर के लिए इतना ही धन्यवाद